नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं ClickToday के आज के इस वीडियो रिपोर्ट में। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना की राशि को लेकर के। आप सभी के जितने भी सवाल आए हैं इसको लेकर के हमने जो ये वीडियो को बनाया है और आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक देखिएगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा और कुछ सवाल जो है मैं आपसे पूछूंगा उसका जवाब जो है नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। तो देखिए, बहुत सारी छात्राओं का सवाल ये आया कि हमारा बैंक सीडिंग स्टेटस जो है देखने पे पहले किसी और बैंक का दिख रहा था, हमने जो उसे चेंज करवाया और ये रजिस्ट्रेशन के बाद करवाया है। तो रजिस्ट्रेशन करने के बाद अगर आपने BANK Account को चेंज किया, मतलब बैंक सीडिंग स्टेटस को चेंज किया है, तो आपको अभी पैसे आने में दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। मतलब आपके जो खाते में पैसे आएंगे वो दिक्कतों के साथ आएंगे और वो अभी आएंगे कि नहीं आएंगे ये कंफर्म हम नहीं बता सकते हैं। दूसरी चीज़ कि एक छात्रा का कमेंट ये आया था कि हमने रजिस्ट्रेशन के बाद इन प्रोसेस चला गया जब पेमेंट, तब हमने जो बैंक सीडिंग स्टेटस चेंज कर दिया। इस केस में आपका पेमेंट इन प्रोसेस ही रहेगा और एक मंथ बाद जो है आपका रिजेक्टेड हो जाएगा। कारण ये है कि आपने बीच में ही जो है बैंक सीडिंग स्टेटस चेंज कर दिया। आप जिस दिन रजिस्ट्रेशन करती हैं उस दिन एजुकेशन डिपार्टमेंट का ऑटोमेटेड जो सिस्टम है वो ये डिटेक्ट करता है कि आपका जो यू आई डी आई से जो लिंक बैंक जो सीडेड है वो कोई और है, ठीक है। आपके आधार से जो बैंक जो सीडेड होगा वो कोई और अकाउंट होगा और आपने जो रजिस्ट्रेशन में दिया है वो कोई और BANK Account होगा। उस केस में ही वहाँ पे एजुकेशन डिपार्टमेंट का जो ऑटोमेटेड सिस्टम है ये रेक्टिफाई करता है कि पेमेंट जो है जिसमें सीडेड है उसमें भेजना है। क्योंकि पिछले कई ऐसे केसेस में देखा गया है जो पेमेंट जो क्रेडिट हुआ है, जिन छात्रा का जिस बैंक में बैंक सीडेड था उसी में पैसा गया है। तो आप अगर बीच में बदलती हैं तो फिर परेशानी आपको आएगी और पैसा भी आपको काफ़ी दिनों बाद मिलेगा, रिजेक्टेड भी आपका काफ़ी दिनों बाद होगा। दूसरी बात कि नया से जो एप्लीकेशन है वो कब से स्टार्ट होगा, तो नए से एप्लीकेशन अप्रैल महीने में स्टार्ट होने की संभावना है। इंटरमीडिएट का रिजल्ट जैसे ही आएगा उसके कल होकर के ये पोर्टल जो है medhasoft वाला खोल दिया जाएगा और आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। जो भी छात्राएं स्नातक उत्तीर्ण कर चुकी हैं, जो पचास हज़ार की राशि के लिए इंतजार कर रही हैं, जिनका नाम नहीं ऐड हुआ है, उन सभी का नाम जो है विश्वविद्यालय ऐड करेगी। साथ ही आपको बता दें, जो भी छात्राएं बारहवीं उत्तीर्ण करेंगी उनको पच्चीस हज़ार की राशि दी जाएगी जो अविवाहित होंगी। और स्नातक में विवाहित होंगी या फिर अविवाहित होंगी उससे कोई लेना देना नहीं है, पैसा फिर भी मिलेगा। लेकिन ट्वेल्थ में ये क्राइटेरिया है कि छात्रा को जो है विवाहित नहीं होना होगा, यानी कि अविवाहित छात्रा को ही जो पच्चीस हज़ार की राशि दी जाएगी। साथ ही वहाँ पे भी क्राइटेरिया फर्स्ट डिवीज़न का रहता है, वो ट्वेल्थ में रहता है। ग्रेजुएशन में फर्स्ट डिवीज़न और सेकेंड डिवीज़न का कोई क्राइटेरिया नहीं है। आप फर्स्ट करिए सेकेंड करिए फिर भी आपको पचास हज़ार की राशि मिलेगी। देर चाहे सवेर, लेकिन आपको पैसा मिलेगा, इसलिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है।
इसके बाद अगर हम तीसरी बात करें तो जो छात्राएं सोच रही हैं कि जल्द से जल्द गवर्नमेंट क्यों नहीं पैसा दे देती है, तुरंत के तुरंत क्यों नहीं दे देती है, तो आपको मैं ये भी बता देना चाहता हूँ, जब तक कि फंड में एजुकेशन डिपार्टमेंट के पैसे नहीं रहेंगे तब तक कि पेमेंट नहीं किया जाएगा। पिछले हफ्ते क्रेडिट हुआ है, तेरह तारीख को फिर क्रेडिट हुआ है, बारह तारीख को छात्राओं के खाते में पैसे जो क्रेडिट हुए हैं। अभी रिसेंट के पेमेंट इतने डेट्स तक के हुए हैं, आगे आने वाले टाइम में भी होंगे। और बीच में इलेक्शन भी है, लेकिन मान के चलिए कि जैसे ही इंटरमीडिएट का रिजल्ट आएगा उसके बाद आवेदन प्रक्रिया शुरू हो जाएगा। इलेक्शन के टाइम पे जो भी योजना वगैरह जो चल रहा होता है उसका पेमेंट नहीं होता है, लेकिन उससे पहले जो भी होना है पेमेंट वो किया जाएगा। इसलिए जैसे ही पोर्टल ओपन होगा आपको रजिस्ट्रेशन स्टार्ट कर देना अपना, जितना जल्दी करिएगा उतना जल्दी पैसा आपके खाते में पहुंचेगा और धराधर पेमेंट होना स्टार्ट होगा, ये मैं आपको बता दूँ। लेकिन जैसे ही आपको चुनाव का जो है घोषणा होगा, एडवर्टीजमेंट चालू हो जाएगा, रोड पे दिखना शुरू हो जाएगा, अब समझ जाइएगा कि अब इस योजना को थोड़े दिनों के लिए होल्ड पे रखा जाएगा। फिर से नई सरकार आएगी, नई नियम आएंगे, तो उसमें फिर देखना रहेगा कि क्या होगा नहीं होगा, ठीक है। अभी भी जो बजट जो भी पास किए गए हैं वो मान के चलिए कि आपको इलेक्शन तक के ही बजट है, उसके बाद फिर उसमें कुछ फेरबदल किए जा सकते हैं। इसलिए छात्राएं आप रेडी रहिए अपने डॉक्यूमेंट के साथ, ठीक है। जैसे ही स्टार्ट होगा आपको रजिस्ट्रेशन करके पहले पहल रख लेना है। तो ये तो रही बात। इसके बाद जो भी बैंक सीडिंग वगैरह वाला है वो सब स्टेटस देख लीजिएगा। आपको हम अपने साइट के ऊपर लिए चलते हैं। आपको क्या करना रहेगा, अपने मोबाइल के ऊपर ही या फिर कंप्यूटर खोलिए, उसके ऊपर गूगल पे जा करके ClickToday सर्च करिएगा, जो पहला वेबसाइट आएगा उसके ऊपर आपको क्लिक करना रहेगा। यहाँ पे क्लिक करने के बाद जो नीचे स्क्रॉल करके आना रहेगा, ये सर्च बार के ऊपर आपको क्लिक करना रहेगा। यहाँ पे लिखना रहेगा medhasoft, यहाँ पे medhasoft लिखिएगा और सर्च कर दीजिएगा। सर्च करने के बाद जो है 29 मार्च वाला जो पोस्ट आपको दिखाई देगा। बहुत सारी छात्राओं का ये कहना है कि मेरा कॉलेज रजिस्टर्ड नहीं है, तो अगर आपका कॉलेज पोर्टल के ऊपर रजिस्टर्ड नहीं है तो फिर आपको नहीं मिलेगा इस योजना का लाभ। तो ये 29 मार्च वाला पोस्ट खोलिएगा तो यहाँ पे नीचे में जितने इंपॉर्टेंट लिंक्स है वो आपको जो दिख जाएंगे। और आपको ध्यान रहे ये जो साइट है वो आपको खोलना है डेस्कटॉप साइट में, ठीक है। डेस्कटॉप साइज में ही खोलना है, तो आपको डेस्कटॉप साइज खोलने के लिए यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करना है, नीचे स्क्रॉल करके आएगा, यहाँ पे डेस्कटॉप साइट में बॉक्स बना रहेगा, मैंने इसे कर रखा है तो ये आपको ऐसा दिखेगा। और उसके बाद जो आपको यूनिवर्सिटी पे सिलेक्ट करना है, अगर आपको अपना कॉलेज देखना है तो लिस्ट ऑफ कॉलेज देख लीजिएगा, यूनिवर्सिटी पहले सेलेक्ट करिएगा, आपका जो भी यूनिवर्सिटी रहेगा, और ऑल करके सर्च कर लीजिएगा। आपके यूनिवर्सिटी के जितने भी कॉलेजेस हैं उनके जो यहाँ पे नाम नीचे में आ जाएंगे। इस प्रकार से आप देख लीजिएगा, आपका जो भी यूनिवर्सिटी है उसको आप यहाँ पे स्क्रॉल करके सिलेक्ट कर लीजिएगा। और बिहार के रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से जो भी छात्राएं पास आउट होंगी स्नातक, उनको पचास हज़ार की राशि मिलेगी ही मिलेगी। थोड़ा टाइम लगेगा इस बार, मैं आपको पहले ही बता दे रहा हूँ। अगर आपका लेट होता है या डॉक्यूमेंट में कुछ भी गलत होता है तो इलेक्शन का टाइम आने वाला है, इसमें आपको पेमेंटिंग में लेट होना ही होना है। फिर आपको मैं डीबीटी के बारे में बता देना चाहता हूँ। यहाँ पे सर्च पे आइएगा, डीबीटी पे क्लिक करिएगा, यहीं से आप बैंक सीडिंग देख सकती हैं। डीबीटी पे क्लिक करने के बाद जो है ये पोस्ट खुल करके आएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना रहेगा। अगर आपके BANK Account में जो डीबीटी नहीं हो रखा है तो आपको अपने ब्रांच में जाना है, वहाँ पे डीबीटी करवा लेना है। और याद रहे, रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको बैंक सीडिंग चेंज नहीं कराना, अगर कराती हैं तो मुश्किलों का सामना आपको करना पड़ेगा। इसके ऊपर क्लिक करिएगा, यूआईडीएआई का ऑफिशियल वेबसाइट खुलेगा, यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर से लॉगिन कर लेना रहेगा। वहाँ पे ये शो होता हुआ नज़र आएगा कि आपका किस BANK से जो है BANK जो है सीडेड है, कौन सा BANK जो है सीडेड है। नीचे जैसे स्क्रॉल करके आइएगा, बैंक सीडिंग STATUS दिखाई देगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है, अपना आधार नंबर लिखना है, उसके बाद कैप्चा कोड जो रहेगा वो भरिएगा, उसके बाद जो आधार से लिंक मोबाइल नंबर है उसके ऊपर ओटीपी जाएगा, वो फिल करते हुए आपको STATUS CHECK कर लेना है। वहाँ पे शो करेगा कि आपका कौन सा BANK जो है सीडेड है, लॉगिन विथ ओटीपी, ठीक है, आधार नंबर और कैप्चा कोड जो आपको ये साइड में दिख रहा है ये फिल करते हुए चेक करना रहेगा। तो ये सारे स्टेप्स आपको फॉलो अप करने हैं, तभी जो है आपको आगे आवेदन करने का जो मौका मिलेगा। अथवा अगर आवेदन करती भी है, बैंक सीडेड अगर नहीं होता है, आवासीय प्रमाण पत्र में कुछ भी गड़बड़ी होता है, तो फिर आपका रिजेक्ट होना ही होना है। और जिनका रिजेक्ट हो गया है वो इंतज़ार करिए पोर्टल ओपन होने का, आप दोबारा से रजिस्ट्रेशन करिएगा सही डेटा के साथ, तो फिर आपका रजिस्ट्रेशन स्वीकार किया जाएगा, अथवा फिर वही रिजेक्ट होगा और फिर आपको एक साल तक इंतज़ार करना पड़ सकता है। तो लगातार आपके सवाल आने के बाद जो ये वीडियो बनाना ज़रूरी था। अभी भी आपके मन में कोई सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट करिएगा। अब आपसे मैं सवाल पूछना चाहता हूँ, आपका कास्ट कैटेगरी कौन सा है, ओबीसी, एससी, एसटी कौन सा है? ये अगर इन कास्ट में से हैं आप छात्राएं, तो पोस्ट मैट्रिक का भी एक जो है स्कॉलरशिप मिलता है। पीजी भी अगर आप कर रही होंगी तो उसमें भी आप जो आवेदन कर सकती हैं, उसके तहत आपको जो है हर महीने या फिर जो है छः महीने पे कुछ राशियाँ जो है मिलती है, उसके बारे में हम एक वीडियो बनाएंगे। अगर आप ऐसी वीडियो चाहती हैं तो नीचे कमेंट करके बताइएगा। आज की वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए हम चलते हैं, धन्यवाद। और एक चीज़ याद रखिएगा, जनरल वाली छात्राएं भी इस स्कॉलरशिप के लिए एलिजिबल है, यानी पचास हज़ार की राशि के लिए एलिजिबल है, भले पोस्ट मैट्रिक के लिए आप लोग नहीं है। इसीलिए मैंने वो सवाल पूछा कि कौन से कास्ट कैटेगरी से आप लोग बिलोंग करती हैं, ये नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए चलते हैं, धन्यवाद।